अगला टोपिक पड़ेंगे वो है लोवेश्ट बोल दिजिए या सिंपलेस्ट या स्टेंडर फॉर्म ओफ रेक्षन की लोवेस्ट फॉर्म या सिंपलेस्ट फॉर्म या स्टेंडर फॉर्म कून सी है कैसे निकाली जाती है यह आगे वाले टोपिक में आपके काम आएगी ठीक है देखिए सबसे पहले जैसे हमारे पास 18 upon 24 इसकी lowest form निकाल लिए क्यूशन दे दे या simplest form दे दे या standard form दे दे तो कैसे निकालते हैं देखिए बचो सबसे पहले इसमें आपको क्या करना है 18 और 24 इन दोनों की हमें lowest या simplest form निकालने के लिए इनकी सबसे पहले HCF निकालनी पड़ती है सबसे पहले इनकी HCF निकाल लीजिए ठीक है HCF आपको आती है division method से और prime factorization method से आपने पढ़ा है वो मैं आपको बता देता हूँ इस परकार से HCF निकाली जाती है इसकी सबसे पहले आपको बताया prime numbers का इन में divide देते हैं सबसे पहले 2 जब तक 2 का जाता है तब तक 2 का divide देंगे उसके बाद हम 3 का divide देते हैं जब तक 3 का divide जाता है उसके बाद हम 5 का देते हैं 7 का ये सारे क्या है prime numbers है प्राइम नंबर्स आपको बताए हुए हैं मैंने देखिए सबसे पहले इसमें तू का रूल है जिसके लास्ट में 0, 2, 4, 6, 8 हो इसमें तू का डिवाइड जाता है इसके लास्ट डिजिट पे 8 है तू का डिवाइड जाएगा 2, 9 जा 18 अब 9 में तू का नहीं जाएगा आप चलें हम 3, 3, 3, 3, 9 और 3 में जाएगा 3 बनज़ 3, 24 के हमें सब सब ले जाएगा 2 का 12, 2 जा차 24, अब के लास्ट में 2 है फिर दू का जाएगा 6, 2, 12 आब दू का डिवाइड जाएगा 2, 3 जा 6 आब 2 का डिवाइड नहीं जाएगा अब जाय का डिवाइड 3 का डिवाइड 3 तो आगे 18 के प्राइम फेक्टर्स और 24 के प्राइम फेक्टर्स आगे 2, multiply 2, multiply 2, multiply 3, ठीक है, तो इनकी hcf क्या आगई, एक तो ये हो गया common, एक ये 3 हो गया, और कोई common नहीं इसमें, तो एक तो 2 हो गया, और एक हो गया 3, 3 to 6, इनकी hcf आगई 6, उस hcf का हमें क्या करना है, इनके अंदर divide देना है, देखिए, 6 का इन numerator और denominator में divide देदीजिए, 18 में 6 का divide कितनी बार जाता है, 6 बन जा 6, 6 2 जा 12, 6 3 जा 18, 3 ताइम और 24 में जाएगा, 6 4 जा 24, तो इनकी lowest form क्या हो जाएगी, 18 अपन 24, 24 की, 3 अपन 4, इसी से related कि उसने आप बात करने है,